नमस्कार दूस्तू मैं इदेश पटेल आप सबका स्वादत करता हूँ एक बार अपने यूट्यूब चैनल लगे गर्मलाइन क्लासेश पे आज हम लोग क्लास 10 का जो मैट का भूख है उसका इससाई 3.2 को सोब करने वागे हैं ठीक है इसमें जो पहला कोशन है दो कोशन दिया हूँ है कुल्मला के साथ कोशन दिया है और जो पहला कोशन है यहाँ पे ये एकनल पर is एक नुमवर है इसमें दो कोशन दिया हुआ है और दोनों कोशन वो कर रहा है कि इन शमस्याओं में रहकिक समिकर्णों के यूग बनाईए और उनके ग्राफिय विदी से हल कीजिए मतलब जो सवाल दिया उसको बिजगरितीय फॉर्म में लाना है उसके बाद उसका सोलुसन करना उसका मान निकलना है और मान निकलने के लिए यहाँ पर ग्राफिय विदी का इसमाल किया है तो पहले इसको हम लोग बिजगरितीय फॉर्मिला दे उसके बाद हम लोग ग्राफ पर चलेंगे ठीक है? यह उसमें का पहला कोशन है इसमें का राए कि कछा 10 के 10 विद्यार्थियों ने एक गडीत की पहली परत्योगिता में भाग लिया यदि लड़कियों की संख्या यदि लड़कियों की संख्या लड़कों की संख्या से चाला दीखो तो पर्दियोगिता में भाग लिए लड़कों लड़कों की संख्या ग्याद करें इसको पहले हम लोग क्या करेंगे बीज़ करेंगे इसके बाद इसको ग्राफिय विजी से खल करके और लड़कों लड़कों की संख्या ग्याद करेंगे सबसे पहले इसमें जो निकाले के लिए दिया हुआ है उसको माल लेते हैं खल माना की लड़कों की संख्या पराबर देख्स तथा लड़कियों की संख्या पराबर वाई पहली सर्थ से कच्छा 10 के 10 भी दियारती होने है इसका मतलब की लड़का और लड़की इन दोनों का जो योगफल है वो 10 के बराबर है तो यहां पहली सर्थ हो जाएगा x प्लस y बराबर 10 समितर एक इसको मान सकते हैं डारेक्ट यहां कर सकते हैं दूसरी सर्थ से अब दूसरी सर्थ में यह कर रहा है कि लड़कीयों की संख्या लड़कों की संख्या से 4 अधिक है लड़कीयों की संख्या अधिक है लड़कों की संख्या से कितना तुच्छा लड़कीयों की संख्या को y माना गया है लड़कों की संख्या को x माना गया है और y जो है इस x से 4 अधीक है तो बराबर करने के लिए 4 हम इसमें आफ करेंगे तब यह बराबर होगा अगर इसका solution क्या जाता हो जाएगा x-y बराबर माइनस 4 समिकरण 2 इस सरह से क्या कर सकते हैं मतलब यह जो equation है समिकरण का जो application दिया हुगा है इसको बिजगरी दिये for में लाके इसके बाद जब इसका अगराफ किछेंगे तो गराफ किछने के बाद इसका जो x-y का गराफ होगा उसी मान पर क्या होगा गराफ कटेगा तहीना कहीं जो यह कटेगा और यह कटने वाला जो मान होगा यही मान x और y का यह मान हो जाएगा ठीक है तो इस तरह सिखना कर सकते हैं इस equation को solve करके यह तो मैंने केवल बिजगर की यह form में दिया इस एक और दो को इसमाल करके इसका ग्राब कीचना है ठीक है यह question नमर दू है question नमर दू में कहा रहा है कि 5 pencil तथा जबकि साथ pencil तथा 5 कलमो का कुं मुल 46 रिए है तो एक pencil तथा 1 कलम का मुल याद कीजिए एक pencil का मुल रहा ही और एक कलम का मुल रहा है सो हल में करते ही है माना कि एक pencil का मुल बराबर दिश हुट रिए अब पहली सर्थ में पांच पैंसिल है यहां लिख देते हैं पहली सर्थ पांच पैंसिल एक पैंसिल का मूल एक सुर्पिया तो पांच पैंसिल का मूल एक्स यानि पांच एक्स साथ कलम एक कलम कवाई है और टूटल खर्चा कितना हो रहा है पचाश रुपिया ये समी कलम एक सेट हो गया उसी कलर से दूसरा में दिया है कि साथ पैंसिल यहां दूसरी सर से साथ पैंसिल गता पांच कलम तो साथ पैंसिल का हो जाएगा साथ एक्स और पांच कलम है तो पांच वाही और दोनों का ख्रचाट फूटल हो रहा है कितना चीहारीज मुटिया यह हो गया समिकरण दो और इन दोनों समिकरण को किसी भी विदी से हल करके एक सवरवाही का मान निकाल लेंगे और वही एक सवरवाही का मान जो राया कि एक पेंसिल और एक कलम के लिज्ञान किजीए उसी को यहां माना गया है एक पेंसिल और एकिलम यह मान निकल जाएगा यह क्याल दीशत होगी है फर्म में सेट हुआ यह मान निकालने केलिए हमलों करना क्या है ग्राफिय भी दीशल करना है और जब भी उसके बाद कोसर नमर दो कह रहा है कि अनुपातों A1 by A2, B1 by B2 और C1 by C2 के तूलना कर ग्याद किजिए कि निमन समिकर यूग दवार निरुपीत रेखाएं एक बिंदू को परतिछेद करती है शमनांतर पतवा शंपाती है मैंने बताया था कि अगर A1 by A2 ब्राबर नहीं B1 by B2 तो यह हो जायागा प्रतिछेदी मतलब ग्राफ कटेगा दूसरा मताया गया था A1 by A2 ब्राबर B1 by B2 ब्राबर नहीं C1 by C2 कोई हल नहीं मतलब ग्राफ शंपनांतर होगा और तीसरा मिला था कि A1 by A2 ब्राबर B1 by B2 ब्राबर C1 by C2 यहां अनेक हल होगा और वैसे ही सिती में जो कराफ बनेगा दोनों लाइन का जो रास्ता होगा एक ही से होगा इस तरह से आप तीन कंडिशन मिला था अब हम लोग करना क्या है कि जितना भी इसमें कोशन दिया हुआ है तीन कोशन दिया हुआ है और तीनों कोशन को बस यहीं देखना है कि किसका तराब किस टाइप किस टाइप होगा समनांतोर होगा इस पर तीछेती होएं कि संबाती होगा जैसे इसमें पहला सवाद दिया है पांच एक्स माइनस 4 वाई प्लस 8 बश्यू इसको और समीकर्ण 1 माल लेते हैं A1 कमांद 5, A2 कमांद 7, फिर यहां B1 by B2 निकाले के, B1 कमांद minus 4, और B2 कमांद 6, अगर इसको simplify करे हैं, अगर minus 2 बढ़ता 3, अगर हम तुला करके देखे, A1 by A2 और B1 by B2, A1 by A2, B1 by B2, A1 by A2 कमांद 5 बढ़ता 7, और B1 by B2 कमांद minus 2 बढ़ता 3, इसका मतलब यह बरावर न नहीं है, जब यह कर्मिसान आ गया, इसका गörप क्या होगा? प्रतिछे दी होगा, क्योंगर अलोब करना क्या है? कै ऐसे लिखाके, और लिख देना है, कि स्कागरव किस टाइपस होगा, प्रतिछे दी होगा, कि शमांतर होगा या शंपाती होगा, यह पहलब कोरशन है, द 9x प्लस 3 वारी, प्लस 12 बराबर 0, 18x प्लस 6 वारी, प्लस 24 बराबर 0, इसको 1 और इसको 2 मांगे जाए फिर यहां गरां, a1 बाई, a2 निकावट है, a1 कमान 9, a2 कमान 18, एक बाटा दो b1 by b2, तो b1 कमान 3, b2 कमान से, एक बाटा दो, c1 by c2, 12 और c2 कमान 24, एक बाटा दो यानि यहां तीनों कमान बराबर, इसको मतलब के, a1 by a2 बराबर b1 by b2 बराबर c1 by c2, यह कंडिक्शन मिले रहा है और ऐसे इसीती में, जो हम ग्राब केचेंगे, उसका लाइन संपाती होगा, संपाती को मतलब है कि एक ही रास्ते से, दोनों लाइन ही बुझरेगी, बस इतना टरके, लिख देरा है उसी तरह से जो उसर मतीन है, 6x-3y, प्लस 10 बराबर 0, और 2x-y, प्लस 9 बराबर 0, यह समिकरन 1, यह समिकरन 2, अगर यहां A1 by A2 निकाले, 6x-2x-3, B1 by B2, तो-3x-1, इसका भी माना जायेगा 3, माना जायेगा 3, और C1 by C2, यह जायेगा 10, और यह 9, 10 बराबर 9, इसका मतलब कि A1 by A2, बराबर B1 by B2, A1 by A2, बराबर B1 by B2, दोनों का मान सेन है, जबकि यह अलग है, तो यह बराबर नहीं है, C1 by A, C2, और C2 में, ग्राब जो होता है, सम्रामतर होता है, तो तीन सवाल और तीनों पे एके करके दिया है, तो इस रस्वाल सवाल को सौट कर सकते हैं, अब एक उस्ष्ण अमर तीन को देखा जाएं, उस्ष्ण अमर इसमें तीन दे रहा है, कि अनुपातो, A1 by A2, B1 by B2 और C1 by C2 के तुलना कर ज्याद किजिए, कि निम्रेकिक समेकर्णों के जुग संगत हैं या असंगत हैं, मैंने बताया था कि A1 by A2 बराबर नहीं B1 by B2, यह पहला इसे कि मिला था, दुसरा मिला था, A1 by A2 बराबर B1 by B2, बराबर नहीं C1 by C2, और एक तीसरा मिला था, A1 by A2 बराबर B1 by B2, और बराबर C1 by C2, एक हल, कोई हल नहीं, अनेखल, यह मिला था, इसके साम मैं बताया था कि इसमें एक और चीज़ होता है, इसको कहते हैं हम संगत, और यह भी होता है, शंगत, यह होता है, और संगत, एक और अगर इसका नाम देखा जाए, तो इसको कहें हम, और विरुधी, यह भी होता है, और विरुधी, जबकि यह कंडिशन विरुधी के लिए होता है, किताम में यह नहीं दिया है लेकिन हम लोग याद रखेंगे हो सकता एक objective में objective वाले question में ऐसे पूछने इस question में क्या करना है कि जो भी equation 3 equation यह दो दिया हुआ है 5 equation दिया हुआ है और प्रते के लिए बस यह बताना है कि कौन संगत है कौन और संगत है जैसे मैं आ लेकरा हूँ पहला question 3x प्लस 2y ब्राबर 5 इसको माल लेते हैं संकरनी 2x-3y ब्राबर 7 इसको 2 माल लेते हैं अब यह जाचना है कि इसका हल संगत है या और संगत है तो सबसर पहला हम क्या करेंगे a1 by a2 निकालेंगे a1 कमाद 3 a2 कमाद 2 3 बटा 2 फिर यहां गर हम b1 by b2 निकाले तो b1 कमाद 2 और b2 कमाद minus 3 अगर हम यही पे देखे a1 by a2 और b1 by b2 यह दों बराबर नहीं है मतला a1 by a2 बराबर नहीं b1 by b2 तो यहां उता सकते हैं कि यह शंगत के सिती है बस इसी तरह क्या करना है यह देख लेना है उसी तरह से जो सेकेड़ बला कुसर है उससर नमर 2 2x मैनस 3 वाई बराबर 8 इसको माद लेते हैं समय करने एक 4x मैनस 6 वाई बराबर 9 यह हो जाए अगर 2 a1 by a2 तो 2 बट्टा 4 या एक बट्टा 2 b1 by b2 मैनस 3 बट्टा मैनस a इसका विमान एक बट्टा 2 और यहां अगर c1 by c2 निकाले तो c1 कमाद तो 8 और c2 कमाद 9 यानि यह तो 8 बट्टा 9 उग जाएगा लेक्षी जहां क्लियर है कि a1 by a2 और b1 by b2 यह दों बराबर है जब यह बराबर नहीं है इसका मतलब жизion तभी मिलेगा e1 by a2 बराबर b1 by b2 बराबर नहीं c1 by c2 तो ऐसी सिती में कोई हल नहीं होता है कोई हल नहीं के सिती इसको कहाँ हमो और संगत संगत होगा तो हल होगा संगत होगा तो हल नहीं होगगा इस रसन क्या कर सकते हैं बागी सारे को संधु करके ऐसे जाज करके बस यहां संधत और संधत कोई चीक करना है बागी हो नहीं करना है तो इस रसन काम कर सकते हैं अब देखा जाएक कोश्चल नमेर चार कोश्र में कर राएक है कि बिल्ण रही कि सभी而ny करना हैं युगंव में कौन से हुझम शंगत या अशंगत है युई शंगत है तो गराके विदी से हो जयात करें अशंगत है तो उसके बारे में कुछ नहीं दिया है तो हमको जानते हैं कि दो इस्तिती संगत के लिए होती है कौन-कौन तो पहली सिती होती है जब ग्राप कर तीछेदी होता है यानि A1 by A2 बराबर नहीं B1 by B2 ऐसी सिती में संगत होगा और एक सेकेट होता है A1 by A2 बराबर B1 by B2 बराबर C1 by C2 S.E.C.T. में भी संगत होता है बाद समझना गई मतलब यहां इस कोशन में केवल संगत और असंगत के ही पाचान करनी है संगत के लिए दो कंडिशन है A1 by A2 बराबर नहीं B1 by B2 या A1 by A2 बराबर B1 by B2 बराबर C1 by C2 यह संगत है अगर A1 by A2 बराबर B1 by B2 बराबर नहीं C1 by C2 मिल जाए तो संगत नहीं होगा असंगत होगा इस सारे कोशन में असंगत करना क्या है कि बस पाचान कर लेना है कि कौन संगत है कौन असंगत है अगर संगत होगा तो उसका हल करना है ग्राफे विजी से ग्राफ से अब लोग हल कर लेंगे मैं अब यह ग्राफ को नहीं बताया है अभी आप लोग उसको किताब से देखके हल कर सकते हैं मैं ग्राफ के लिए एक अपना विडियो बनाऊंगा और इस विडियो का आप लोग पूरा देखें पूरा देखे, बिल्कुल इसकीप ना करें, अगर वीडियो अच्छा लगे, तो ही अपनी प्रतिकिरिया जाहिब करें, लाइक करें, सुस्क्राइब करें, जो भी करें, लेकर पहरे वीडियो को पूरा देख लिए, ठीक है, अब हम लोग चलते हैं कोसन नमर पांच, यह कोस नमर पांच, कुर्शन नमर पांच कर रहा है कि एक आयतकार बाद, मतलब कोई बवेचा है, जो कैसा है, आयतकार रूपने है, एतकार समझते हैं, उच्छी स्टेप से, A, B, C, D, यह हो गया, यह बवेचा है, जिसकी लंबाई, चोडाई से, चार मीटर अधीक है, लंबाई चोडाई से, मान लेते हैं, माना कि, आयतकार बगीचे की चोडाई, मैं यहाँ डारेक्ट करके समझा रहा हूं, माना कि चोडाई बराबर, एकस मीटर, मीटर में दिया है, सेंटी मीटर होता है, तो मैं सेंटी मीटर मान लेता, जिस सी मीटर में देगा, उसी मीटर कोई ने अगर चोड़ाई दस मीटर है तो लंबाई चêuड़ाए से 4 मिटर अधीक है अगर चोड़ाई एकस मीटर ना गया तो लंबाई एकस प्लस 4 ये क्या होगा मिटर अब यहां दिया अर्ध परिमाप अब आयद का परिमाप क्या होता है आयद का परिमाप 2 इंटू L प्लस B L प्लस B मतलब 2 इंटू L प्लस B मतलब 2 इंटू L प्लस चोड़ा है लेकिन यहां अर्ध परिमाप दिया है अर्ध अर्ध मतलब होता है आधा आयत का पर्द परिमाब तादा मतलब by two two से two cancel मतलब किवर क्या मिलेगा L प्लस B याँनि यहाँ L प्लस B कमार कितना दिया है 36 सवाल में कर रहा है कि लंबाई और चोड़ाई मतलब L प्लस B कमार याँनि पर्द परिमाब कितना दिया है 36 मीटर दिया है एक से टोड़ेंगे तो 2 x बराबर 36, 4 उदर ले जाएंगे तो मैनस 4 गटाएंगे तो होजाएंगे 32, यहां से एगर हम x कमान याद करें, तो इस बट्टा हो जाएगा 32, बट्टा 2 काट किया जाएगा 16 मीटर, इस 16 मिटर क्या मिला? X का मान और X क्या मन अग्या है? तो चोड़ाई, इसलिए लंबाई क्या होगा? इसलिए लंबाई यानि L तो X प्लस 4 है तो 16 प्लस 4 करेंगे तो कितना हो जाएगा? 20 मीचर, क्लियर होगा? इस रसल क्या कर सकते हैं? अगर मन है कि नहीं, हम इसको दो चर्वे बनाएंगे, तो दो चर्वे भी हम बना सकते हैं मान लेंगे, माना कि चोड़ाई X मिटर और लंबाई Y मिटर तो यह लंबाई क्या है? चोड़ाई से 4 दीख है तो बरबर करने के 40 मेर्ट करेंगे यानि X माइनस इसको अगर हम सौर्व करें तो यह तो इधर जाएगा X माइनस Y प्लस 4 बरबर 0 समिकरां 1 एक आप यह कर सकते हैं और एक एक्वेसन हम यहां से स्केट कर लेंगे तो दो चार्वे बनाएंगे और दोन को किसी भी बिदी से हर करकिमान याद कर सकते हैं तो इस सबस्द क्या करेंगे कुस्सर नमर पाँस को सबस्द कर सकते हैं समय आगिया मैंने यह बनाए नहीं मैं डारेक्ट समझा दिया कोई बड़ी चीज नहीं है सांसा कुशन है अब देखिए कुशन में अच्छी यह तो बहुत असान कुशन है कोशन नमर चे कर रहा है कि एक रैकिक समीकरन ठीक है एक कोई रैकिक समीकरन दिया है मैं इसको यह लीग दे रहा हूं कोशन नमर चे है 2x प्लस 3y माइनस 8 0 यह दिया हुआ है इसको एक मान के चाहते हैं फिर आगे कर रहा है कि दो चरों में एक ऐसी और रैकिक समीकरन लिखी है मतलब इसी टैट से एक और अपने मंग से लिखे रहा है ताकि प्राव की यूगुं का जैविती रूपन जैसा तो पहला सवार कर रहा है आपे प्रतिछेदी करती रेखाएं हो दूसरा सवार कर रहा है शम्रामतर रेखाएं हो और यह तिसरा सवार कर रहा है कि समबाति रेखाएं हो यह 3 ताइब से सवाल को यहां दिखनाए मतल capitalize यहा दे दिया है और अपने से एक लेना है और वो समिकर्ण इस प्रकाल से हो कि यह तीनों चीज हो जाए मतलब एक बार लेंगे यह बन जाए फे एक लेंगे ते यह बन जाए फे एक ने अब हम जानते हैं कि परती छेदी में क्या होता है A1 by A2 बराबर नहीं B1 by B2 तो हम लोग ऐसा लेना है कि A1 by A2 बराबर नहीं B1 by B2 सेट हो जाए तो यहां 2X है तो अपने समले रहे हैं 4X अब 2X तो 4X तो A1 कमान 2, A2 कमान 4 2 बटा 4, 1 बटा 2 अब ऐसा लेना A1 कमान कि ना जाए तरह तो यह 5 बटा लेते हैं और मन करें तो यह बराबर कर ले या यहां पे कुछ और ले ले यह 3 बराबर जीडू यह मैंने अपने से ले लिया मैं एक चीछ बता दूँ कि A2 कुछ भी ले सकते हैं लेकर लेने का तरीका ऐसा हो कि यह कंडिशन बस बिल जाए ऐसा नहीं है कि 4x plus 5 plus 1 plus 3 बरबर जीडू ही केवल होगा बहुत सारे क्यांतों संभाव है वो अपने से लेना है लेकिन ऐसा लिया जाए कि यह चीछ में लाग हो जाए फियर हुआ यह ले सकते हैं अब यह कैसे तो यहां देख सकते हैं A1, A2 दो बटा चा एक बटा दो प्लियर एक बटा दो तीन बटा पांच क्या लिए यह कंडिशन तो आया और यह कंडिशन में क्या होता है परदिशे भी तो यह तो मिल गया है से लिए अगर देखें कुशन में 2 तो 2 में क्या चाहिए 2 में चाहिए समांतर समांतर के लिए क्या होता है A1 by A2 बराबर B1 by B2 बराबर नहीं C1 by C2 मतलब यह दोनों बराबर हुआ ऐसा लिया जाए यह 2x है इसको हम 4x कर लेते हैं तो 1 बटर 2 आएगा इसको हम 6y कर लेते हैं इसको हम 1 बटर 2 आएगा प्लस यह 8 है तो यहां हम कर लेते हैं मैंनस 5 बराबर नहीं है यह बराबर 0 अगर हम इस दोनों का दूला करें 1 by A2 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 तो यह कर दिसन लेगा 2 बराबर 4 एक बराबर 2 तीन बराबर 6 एक बराबर 2 माइनस 8 बराबर 16 और तीनों के लिए मैंने ऐह इजामपल aside कर दिया मैंने इसे सुरुमेज बतारे के जरूरी नहीं है यह 700 ए 3 इसको होंगे और भी बहुत सारेalesicesum को सकते हैं बस अपने माइड पर डिपेड़ करता है कि हम कैसे सूचते हैं, क्लियर हुआ, और यह जो भी एक्जामपर लेंगे, कुछ इस तरह से इस पर लाग होना चाहिए, तो यह को कोसर नमर साथ अच्छे दी हो गया, एक और इस चिप्टा को कोसर नमर साथ उसको भी देख लेते है चलिए, कुछ नमर साथ को देखा जाए, साथ में का रहा है, यह दो बिना कर आप से संबढ़ हो नहीं, फिर भी मैं बता दे रहा हूँ, समीकर लो, दो समीकर में यहां दिया है कुछ नमर साथ में, एक्स माइनस वाई प्लस बराबर जीरो, समीकर लो दो दिया है, अब का राइस में है कि इन दोरों से ग्राफ खीचना है, ठीक है, यह ग्राफ बनाए जाएगा, जू भी ग्राफ होगा, मैं बस वैसे एक संधा दे रहा हूँ, यह कैसे बनेगा, पहले तो इसका ग्राफ के लिए जो टेवल बनाते हैं, साने वन, साने टू, या टेवल वन, टेवल टू, उसके लिए दो-दो माना हो निकाल लेंगे, और निकालके फिर हम ग्राफ दे जाएगे, इसमें कर राइए कि जब यह ग्राफ बनेगा, तो इस एक्वेशन के यह दोनों एक्रिशन का जो दो लाइन है, और एक सब से मिलके जो तिर्भूज बनेगा, उस तिर्भूज का जो सिर्स है, उस सिर्स का निद्य सामग्याद कर ले ला है, अगर हम मान लें, कि इसका लाइन यह गया, हम यह मान के चल रहे हैं, इसका यह, जो भी जाए, ऐसे ह हो सकता है, ऐसे हो सकता है, ऐसे हो सकता है, कहीं ही हो सकता है, मैं मान के बस्या लगा हूँ, और इसके लिए मान लें यह हो गया, तो यह एक क्रिभूज बन रहा है, एक यह हो जाएगा, एक यह हो जाएगा, एक यह हो जाएगा, कुछ इस ताइप से जो हो सकता है, कि यह ल कि जो यह तिर्वूज बनेगा इसका सिर्स है एबी सी इसका नियदेसान क्या होगा तो नियदेसान मतलब कि एक से और वाई से कितने दूरी पर है पर यह निकाल के लिखे देना है उमिद है। समय माया होगा। यह मैं इसलिय Α्याइज है कि मैं इसलिए नहीं बताए कि मैं भी ग्राफ नहीं बनाया हूए। जब तक हमचान मैं ब्ताएंगे तो रहो क्रना के भी नए दिखा सकते हम संभाव भी नहीं है २ man बढ़िया होगा, फ्रीव मैं बताओं मर कि कैसे हम लोग उसको बढ़ाते हैं, समझ मा गया है, तो आज हम लोगों ने क्या किये, कि चेप्टर जो एक्सरसाइज है 3.2, उसको आज हम लोगों ने स्वर्प किये, कोई बड़ी चीज नहीं था, असान संसर कोशन था, अगले व लोगों दे, लाइक के लिए कमेन के लिए टिकां, दाने बाद,